अलो दोस्तो आज हम बात करगे बिलासपुर लेह रेलवे लाइन के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं बिलासपुर लेह रेलवे लाइन के बजट के लिए अभी देश को एक सालोर इंतिजार करना होगा परजट की DPR त्यार ना होने से इस बार बजट में शामिल नहीं किया गया उत्तर रेलवे इस परियोजना की DPR दिसमबर 2021 तक त्यार कर रक्षा मंत्रालेव को सोंपेगा इसके बाद 2022 में इसके लिए बजट घोशना होने की संभावना है सामरिक और वैपारिक दृष्टी से अती महत्पून बिलासफूर लेह रेलवे लाइन परियोजना की DPR इस साल दिसमबर में सरकार को सोंपी जाएगी जब तक किसी परियोजना की DPR तियार नहीं होती तब तक उसके लिए बजट नहीं जारी होता इसके चलते इस परियोजना के बजट के लिए देश को अगले वर्ष तक का इंतिजार करना होगा उत्तर रेलवे की टीम इस परजट की DPR बनाने में जुटी है तुर्की के विशेशग्य भी इस लाइन का सरवे कर चुके हैं पर परियोजना को पूरा करने से पहले 83.5 करोड रूपे का एस्टिमेट था लेकिन गत वर्ष रेलवे टीम ने सरवे कर 15.5 करोड रूपे घट गए हैं इसमें अब इसका एस्टिमेट बजट 66.000 करोड रूपे है उधर उत्तर रेलवे के चीफ इंजिनियर हरपाल सी ने बताया कि किसी भी परजट को बजट में तब डाला जाता है जब उसकी डीपियार त्यार हो इस परजट की डीपियार देसमबर 2021 में त्यार होगी फिर इसे रक्षब मंत्राले को सोपा जाएगा उसके बाद बजट जारी होगा फरवरी 2021 से 21 जून तक तुर्की के अलाइनमेंट जियोलोजिस्ट एस्ट्रोचल और टनल आधी के जुड़े एक्सपर्ट टनल ब्रिच का अनिय धांचा जांचने में लगे हुए थे आज के लिए इतना ही फार मोर अपडेट लिए प्लिज श्क्राइब मैं चैनल और हिट बेल बटन